मुकबिर के सिर में मारी कुलहाडी सागर रेफर आरोपी मुकबदिर की बेहन से सरकारी पानी के नलपर कर रहा था छेरचार बेहन को छेरचार से बचाने गया था मुकबदिर भाई गढ़ापोट तैसील के चोराई ग्राम की घटना गढ़ापोट शुकरवार की दोपहर गढ़ापोटा तैसील के चोराई ग्राम से मानप्ता को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है जहां ग्राम के ही एक व्यक्ति द्वारा सरकारी नलपर पानी बरने प्रभाइब प्रभाइब लाए गया जहां से उसे जूटी डॉक्टर ने सागर रेफर कर भिया पीडिकों ने खाना गड़ा कोटा में इस घटना की रिपोर्ट दज कराई है कर दो कि प्रभाइब भी यहां जहीं के लिए प्राज जेटे चोटराव बेड़े तेर माता मंदर के थे वान रियासानी के सब्सक्राइब लिए थे लिए किस कहां से सम्मन देते हैं जो रही है कि कहां कि रहवासी है किराम जो रही है किया मामला है मामला यह है कि इनको मंदर पर बैठी तो कलुपटे लाए और इनके लाने सर्फ पुलाडी समार करता है पर आजये अजये अजये आजये लिए अजये रही है कि तोड़ बाद गाली गलों शक्रत इनकी लाने बोले है कि मामला हुई तो जे बिनना बेठी इन से जे जे जो बाबॉं कजय है अजये वह बन नहीं बदेंगे इस दो चैना माम आपको अपरसुपा जी किस कहां से स्रु पीडिस के पिता जी के बड़े पुत्र उत्म रजक ने जानकारी देते हुए बताया कि मेरे चाचा का लड़का राखुलमंदीर पर बैठा था गाउं के ही कलू पटेल आए और उसके सिर में कुलहाड़ी से वार किया वहीं इस मामले में सामुदाईक स्वास्ते पेंदर गढ़ा कोटा में जूजी डॉक्टर राजकुमार खरे ने बताया कि सामुदाइक स्वास्ते के अंदर में एक महिला एक पुरुष इलाज के लिए आये थे जिनमें पुरुष के सिर में चोट आये थी जिसमें दो टांके आये हैं जिसका इलाज कर सागर रेफर कर दिया गया है साथ में महिला को भी चोटे आई है जो मुलाइजे के लिए साथ में आई थी उनका भी इलाज किया गया है इस मामले में थाना प्रभारी सुश्री भावना दांगी ने जानकारी देते हुए बताया कि चौराई ग्राम से एक महिला आई थी जिसने शिकायत की कि वो पानी भरने गई थी नल पर तो खलू पटेल नाम के व्यक्ति ने उसे छेड़ चार की है जिस पर महिला का भाई उसे रोपने गया तो आरोपी ने उसके भाई के साथ मारपीट की और पुलहाडी से सिर्पर बार किया थाना गड़ा कोटा में आरोपी के विरोथ 324-354 के तहत मामला दर्ज किया गया है उसके अभी 324 के मामला दर्ज किया गया है और फार्म के से जोगन का